इसके लाए रभान रहीम असलाम अलेकुम आज हम इतना एक इंपोर्टन टॉपिक स्टार्ट करें इसका नाम है फॉरन ट्रेड एन एकनोमिक असिस्टेंट फॉरन एड बदलब यही के इंटरनेशनल यह एड आती है जो वो असिस्टेंट नहीं देते हैं उसका हमारी कॉनमी अपटे लोगियगी है क्या होता है च्श। के इस पोरन इट के अंदर हमिक्रिटू करेंगे दिसदवांटेज और व्यूज़ी होगी तो म ब करेंगे इस वह गेंगे इस भीॉजाना लिए तो अगर आम बात करेंगी what is ।। हांड यह तंब हार निवै को इस dépरा मिई can also be food supply and services such as UNIT and take the military assistant broader definition is the aid in any assistant transfer across the border by the religious organization, non-government organization, NGO and foundation of US foreign aid refer to the military and economic assistance provided by the federal government provided in other countries which means that if we talk about foreign aid, we can talk about food supply, disaster, winter clothes, food items, etc. We can talk about foreign aid, which will be across the border from another country. foreign aid किस किस तरह की हो सकती है, हम भी हम भी डिसकस के लिए नेशन है अजोछे जैसे एफ़र स्वहर्मेट डेटिकाथ आप अससेट बेशन अच्याथ पराइड गूंट्री दे तरक्क्याथ तरक्याथ इव मुल्क जो देता है वो इस इस फोर्य में दी जा सकती है, मनी की फूर्म में में बीडिकल एसिसंट इसेंट इसेंट्र इसंट humanitrism such as relief worker भेज दे training of service include agriculture training लोगो पुप्रेब कर दे healthcare में education में लोगो पर फॉस्ट facility पर जायद एससेंट with the infrastructure and building जाए Chinese आखे माँ पर काव कर रहे है THE एक्टिविती related to the peace of building government may government may make agreement with the country to which they provide assistant instead of developed nation may agree to provide grant of the those in need after the natural or dealing item of conflict. Whether they provide any types of capital or human services, government may agree to issue loan to an aligned nation that experience economic uncertainty with the special repayment provision. जो फॉर्ण रेट होती है यह रीप इवेड्मेंट के साथ भी होती है, यह नहीं कि आप ले ले पर वापस नहीं करेंगे, आपको यह किसी नहीं किसी कौर्म में उनको रिटर्न करना होता है, कि कोई भी किसी कंट्री को दिला, विता हुँद अपने किसी इंटरस्ट के ऐसी परवाइड नहीं करता है, एडवोंटिज औप वाइन टेट के हैं, फॉर्ण एकनोमिक असिस्टेंट इस वेरी इंपोर्टन फॉर्णिक डेवल्पेंट पाकिसान, देवाज़ बेनेफिट इस तॉच असिस्टेंट आर अंडर, यह यह एकनोमिक डेवल्मन के लिए बहु इसलीड पाकिसान, बेस्टेंट इस गेश्ट करटें हूं, इसको भर्ण जाला इस वेरे नमुक् sound, पाकिसान द्वाइन जाला मिकसान अरफेंट पाकिसान due to the national income and poverty per capital income is very low, here the rate of saving is very low, low investment rate cannot help the capital formation and economic development, similarly import is greater than export therefore there is always deficit of balance of payment, foreign loan aid not only the bridge of domestic and saving gap but also help the ऐखना हो, Overcoming Balance of Payment Problems, हमारे हैं रहों प्रोब्लम्स ही है, कि हमारे बैलस of payment भी नेगटीब है, हमारे बार पैसे भी होते हैं, तो उसके अदर हम अक्सर foreign aid ही होती ही, कि जब हम प्रेविंट रेने जाते हैं, तो हो हमें helpful होती है. को अट्यों एपर काछी सी प्लब डिविल्ड ऑर सपक्राइब पाकिस्त मandu डिलऌट अबिल्फटी साम पर नेकिलो पä neuron pasɪ से शेंटारीक का थेखेंच culture का थे Fish कि युटिलाइजेशन और मशीन प्रोडक्टिविटी अ इन्हांस एंदजा प्रोड़क्टिव कैपसिटी और वेरियस सेक्टर आप अपर आप इस इसे ओंपने पर थांपिए तो से अबर्गने कार्मने को चोड़का है ठीक है अच्छेज देखितें इस्टेप्टेतिय। अ मौटपी सोचल इंफरस्थे इस अश्यूंच इस इस उस इस इसकेशन पस्कानी को एड विदूबलर ऑफिकर साव्रेयर्टिर थे थांस्यूं इस इंफ्रस्रक्शन और ड्वालमेट अक्तिवीटी और स्थार्ट इनका हुए इस के अंदर वैसे ही जे अगारों के पास जन्रेट होता हुए उनका हो अगर झूद्रेट होता है अगरोन के अधरी पहुता है तो इसलिए हम तो जो हमारी foreign aid आती है वो भी हम political influence के अंदर और इसके अंदर भी corruption होती है कि ultimate जगह जिज़ार के लिए वानी लिए लिए लग पाती है और हमारा करजा और different चीज़ें चड़ती पर चड़ती ज़ने जारी है तो भी अगर हमारा modern economic or social infrastructure के अंदर भी foreign aid बहुता हमें helpful होती है level of technology increase with the help of foreign aid which is in the way the technology the technology collaboration project and modern machine are used which is produced super quality super goods and a greater number of hair art are using of goods as highly quality consume our benefit हमारे पास ना तो ऐसे पूई technology हम purchase कर सकते हैं ना develop करते हैं कि हमारे लोग में ना पढ़ती करें बादे करें ना नहीं कोई research करते हैं ना कोई research कितने अधार हैं हम क्या करते हैं जब बाहर मुलकों में कोई नहीं चीजा आती है तो हमारे पास पैसे में होते हैं तो फिर हमारे मुलक के जो फॉरूसी मुलक है जिनसे हमारे एच्छे relation है उनकी तफसे जो foreign aid आती है उसमें मशीन भी मिल जाती है वह हाई technology मिल जाती है जो ultimately हमारी economic development के such as wheat, dry milk and so on चीजे जब भी कोई अर्थ कोई काता है जन्चला आता या और बहुत सार हमारे लास्ट हो जाते हैं तो इसके लिए भी हम completely dependent होते हैं के हमारे जो लोग हैं जो हमें formulate दे रहे हैं तो हम चीजे प्रवाइट करें अच्छा defense modernization Pakistan want to modernize defense capability which can only be possible provide a foreign aid is available foreign fighter plan F-16 and other modern warfare technology can only be secure with the help of foreign aid and long Pakistan do not have sufficient foreign exchange to finance this crucial requirement of the country हमारे पास वो यही कह रहे हैं कि भाई इतने पैसे नहीं है कि हमें तरह महिंके महिंके जर्ट ले सके और war equipment ले सके तो वह क्या होता है या तो हमें foreign aid में मिल जाते हैं या फिर हम कुछ काम कर देते हैं तो इसी तरह से हमारी economy और national defense चल रहा है तो अगर national defense के हमारे foreign aid ना हो तो शायद हमारे national defense यह है वह according to this इतना strong law increase in tax revenue when the foreign loan when the foreign loan is utilized established and industry social overheated then the economic activity grow goods and services are produced foreign trade is increased all the factor increase of government income through the different tax flows जब foreign aid आती है तो उससे हमारी economic development के process शुग हो जाते हैं infrastructure का काम होना किसी industries के अंदर काम शुग होना तो ultimately क्या होता है लोगों employment मिलता है लोगों employment होता है इंकम जनेट होती है इंकम जनेट होती तो government's income पे tax लेती है तो foreign aid से tax revenue के लिए बढ़ जाता है जहां पर इसके बहुत सारे advantages है तो definitely disadvantages भी है disadvantages of foreign trade क्या है the foreign trade foreign economic assistance and foreign aid result the following disadvantage increase the foreign aid debt servicing increase the production cost of habit to dependency of foreign loan and misuse of aid exploitation of donor country commodity a discourage the domestic agriculture product dependency of import raw material for the donor country project tied loan for less priority projects saving investment balance of the payment gap proportion of tied aid and severity or heart damage increase अब इनको एक एक करके थोड़ा सो discuss करते हैं अचा increase in foreign aid and debt services Pakistan has already borrowed too much foreign loan and it is still borrowing now in order to pay the interest of Pakistan that the debit burden is continuously increased जैसी foreign aid आती वो यह वैसे नहीं आती क्या आप देने और इसको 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 return करना होता है और जो return करते तो उसको आप loan के साथ करते हैं और जो जो आप foreign aid लेंगे तो आप उसके against loan में interest में जो पैसा देंगे जिए आपका interest बड़ेगा आपका country का करदा बड़ेगा और वो economic development के लिए बहुत बुक्सान होता है ठीक है next है हमारा increase in production cost as a result of increase in the cost of project because the interest heavy remuneration and other french benefit which are given to the foreign आपके प्रोजेक्ट पर काम करते हैं उनको पे करना होता है definitely उनके लोगों का माय कर रहे तो उनको interest में बढ़ जाता है जिस ultimate cost बढ़ जाती है जब cost बढ़ जाती है तो आपकी चीजों की international market में अतनी value नहीं रहती habit of dependency and foreign loan and misuse of aid a deceiving country in truth Pakistan is not exact and do not policy to develop their economy with their own domestic resources do not pay attention to the government of technology they just entirely depend upon other major portion of the aid particularly a miss appropriate by the concern government जो वही वाल कि जो हमारे पास बहार से मदब के अंदर आती है चीजे पैसे और फलाना फलाना तो वह भी क्या होता है उसका misuse हो जाता है तो या तो गवर्रों के ऑफिशल्स इसको corruption में चला जाता है या वह और इसकी जाता है कंट्री की development प्रीश देवाल ही होता है जो कंट्रीयां में पैसे देती है एड देती है उनका कोई ना कोई हम इसे इंट्रस्ट होता है और फिर अपनी बाते बनगाती है जिससे हमारी जो foreign policy है उनको ज्यादा मुतासिर होती है सब्सक्राइब के साथ थी अभी हमारी है वह में बहुत जाता एड देते हैं तो अभी जब मलेशन की conference होई तो उसमें इम्रान खान जा रहे थे संकत के लिए तो उने मना करा कि आपनी जाए क्योंकि जो जो तुर्की बगारा डिफरेंट कंट्री तो उनको लाइक नहीं कर सब्सक्राइब करेंगे जो लाइक करते हैं कि वह में पैसा दे रहे ठीक है commodity aids discourage domestic agriculture product when aid is the term of commodity such as wheat which may be the time to provide the heavy nominal price discourage the local production that the commodity because the high cost of production within the country in this situation discourage local agriculture production जनाब ने बाहर से तो एक लेट लेडिया आपको tons of weed मिलिया टिमांटर मिलिया गंदू मिलिया गंदू मिलिया है वह जिसने दूरे छे महीं ने cultivation किया है उसकी बहुत जादा आ रही हो तो discourage हो जाएगा ना वो दुबारा नहीं हो गाएगा उससे आपकी local industry है बहुत जाद the material for the industry will have to be imported from loan given otherwise industry will not be continued to production because of the particular material is not available locally this cause heavy foreign exchange जो चीज़े वो प्रोवाइट कर रहा है अगर उसका कोई substitute economy में available नहीं है तो एक दफ़ा जब आप वो चीज़ वो मेशीन वो इस्टूरी यूज़ करने लग गए तो आपको उसकी जो maintenance boss replacement boss तो बहुत बढ़ जाएगी कि आपको उसकी continuous को दुबारा से खरीना पड़ेगा आपके लिए बहुत ज़दा halfu like novit development के लिए ठीक कि next देख थे project tied load and less priority project sometime the donor country may give the project tied load for those project which the time being may not be on the priority of the borrower and may not be very much feasible this way the donor can be burden of economy but burden of country because the principal amount as well as the interest has to be paid while the project is not वो जब आपको देते तो उसमें भी आपको को बहुत जादा थार्वन पिंडिक्शन होती है और जिस काम के लिए भी देरें उसी में लगाना है यह निए कि आपने पैसे ले लिए आप जहां दिल चाहिए उसको फर्श कर रहे हैं आप अगर वो मुलतें कि उनके इंटरस में के इंदर पैसा लगाओ इवन उसका इंटरस भी आप पे करेंगे प्रिस्वल भी पे करेंगे और उनकी वर्दी से ही नॉन प्रोडक्टिव वे में उसको इस्तिमाल भी करना पड़ेगा ठीक है तो सेविक इंवेस्मेंट और बैलस ऑफ पेमेंट गैप आजाएगा पाकिस यहां अची हो जाएगा अच्छी हो अच्छी होतीए बलके उल्टा उस पर बाटेक्ट पड़ता चला रहा है अच्या पूश्यन ऑटा एट के जटान जाएगा पाकिसन अच्छे रही है अच्छा प्रोड्ड़ान में लिदा से श्विदर सावेट से इट्राम जरी आएग अब जो है उनका rate of interest क्योंका हमारी क्रेटिबिलिटी गवर्णिटी का पॉलिटिकल जो है हमारे क्या नहीं है स्टैबिलिटी नहीं है तो गवर्णिटी चल्दी चेज होती है तो दोनों कंट्रियां देने वाले वह भी हमकर इतना ट्रस्ट करते हैं तो तो बहुत जाथ गारंटिया माँँते हैं और गारंटिया माँदी के पाद मैं पर स्टैटेवां हाई इंट्रस एक जो देंटेटें पे देटेएं जिसके वजा से हमारी जो इंटरनेशनल पोजीशन है वह जाब एफैक्टेव होती है चाहिए एक चीज़ होती है फॉर् कि वो फोर अविड़ों देख रहे हैं वो मदद नहीं कर रहे हैं वो इंवस्कर्णेट से नस्थ्री हैं लगेंगा उसका ultimate फाएदा होता है कि फायदा है तो फैदा होता है तो उसकी क्या के बनेफिट है रइसपंड देख Advantage of foreign direct investment के है, limit on profit reputation should be fixed, foreign investment should have a joint venture with a local partner, foreign investor should have export certain opportunity to their product, monopoly control, anti-cartan law should be in force of foreign investor. अच्छा जी, disadvantage में क्या है, disadvantage में क्या है, बहीं foreign investment के profit और royalty are repeated, which is increased the burden of balance of payment, जब भी बाहर की कपनी हमारे आके लगाएंगी, कोई forms लगाएंगी, तो जब profit होगा अपनी country में लेके जाएंगी, जिससे जब पैसा हमारी मुल्स से जाएगा, तो balance of payment हमारा negative पे चला जाएगा, foreign company have superior product dominate local market, therefore the growth of local enterprise suffer a lot, जब बाहर की metronomy case ही आजाएगा, तो local product investment के पास बुदा ना पैसा है ना होगा है, तो बोड़े ना पैसा है, तो वो डिस्करेज होती है, अच्छा, foreigner established their factory in a big city for the want of production, but it is create the economic disparity between rural and urban areas of the country, वो तो बड़े शहरों में कैसे लगाएंगे, जान से उनको return expected होगा, तो उससे क्या होता है कि class conflict आजाता है, एक रूलर एरिया में और अर्वन एरिया में, और अर्वन अर्वन एर्वार्ण, foreigner developed friendship with the political and bureaucrates, they provide respectable job to their sons and relative and move the economic power to influence government policy of their advantage, वो ही कि जितने political लोग है, उटके बच्चों को ये लोग job provide करती है, बार की कम्पनिया और फिर उन से assembly वैसे का पास कराती है, जो इनकी favor में हो, जो इनकी favor में हो, ठीक है, ठीक है ठीक है, इस एड्वांटे जो फॉरन direct investment का आज क्या है, एक प्रेटर नहीं होता है, प्रेटर नहीं होता है, बड़ी investment होती है, उनके पास तो उसकी वज़ासे वो heavy price चार्ज करते है, साइवेन देश भी in appropriate consumption pattern through the advertisers such as KFC, Pepsi, Cola, Walmart and mobile foods etc, उनके पास इतना बड़ा budget होता है, प्रेटर के लोगों बहुत heavy marketing से है, एरटाइजमेंट से एक slide करते हैं, ठीक है जी, 7 अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है, foreign private investment increase the foreign exchange liability on important raw materials, जितनी foreign private investment होगी, वह बाहर से material लाएंगे और उसका ultimate effect क्या होगा, अगर ये McDonald's वाले हैं तो उनकी चीज़ भी सब भाहर से आती है, यहां से कमाते हैं उससे उसकी payment करते हैं, जब उससे वह उसकी payment करते हैं, तो हमारा बहुरा जादा exchange, foreign exchange महाँ चला जाता है, जिससे हमारा balance of payment मजीद negative होता है, ठीक है, यह दोनों का पे foreign trade और foreign investment वाला बहु सेम वर्ड में पूछे मंगर जो बात पूछेगा वो इसी topic में से related होगी, तो आप उनको relevant करके उसना answer दे सकते हैं, ठीक है, इस lecture में इतना ही, thank you so much